Hello friends, this is Gautam Pandey, welcome to ForumIAS. दोस्तों, मॉडर्न इंडिया के सेशन में फ़िलहाल हम आपके साथ क्लास ट्वेल्व की एनसीईआरटी डिस्कस कर रहे हैं और हमारे साथ है चैप्टर फोर। लास्ट वीडियो में हमने कुछ डिस्कस किया था आपके साथ। हेडिंग देख लेते हैं एक बार, चैप्टर फोर का हेडिंग क्या है। The heading है the British conquest of India. तो हमने इसमें लास्ट वीडियो में कुछ सेक्शन जो शुरुआती थे तो वो डिस्कस कर लिए थे। आज हम देखते हैं कौन सा डिस्कशन है हमारा। इसमें हम war under the Warren Hastings and Cornwallis के अंडर में कौन कौन से बैटल हुए थे, वॉर हुए थे, उसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखिए शुरू करते हैं। देखिए सेवेंटी सेवेंटी टू में हमारा वॉरेन हेस्टिंग इंडिया आता है और ये वो समय है जब तक कि ब्रिटिशर्स जो थे कुछ स्ट्रॉन्ग होल्ड बना चुके थे। कैसे? देखिए 1756 में हमने देखा कि बैटल ऑफ प्लासी हुई, उसके बाद बैटल ऑफ बक्सर में भी दोनों में विजय के बाद, विन के बाद हमने देखा कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो पहले से ज़्यादा पावरफुल हो चुकी थी। बट उस समय तक एक चीज़ उनको क्लियर समझ में आ गया था कि वो बैटल वगैरह करने में उन्हें बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ रहे थे, क्योंकि अभी भी कुछ पर्टिकुलर एरिया के जो रूलर थे वो बहुत स्ट्रांग थे। तो ऐसे में इन लोगों ने सेवेंटी सेवेंटी टू में ये डिसाइड किया कि पहले जो अपने बैटल जो भी जीते हुए एरिया हैं, जो विन एरियाज हैं, उन पर स्ट्रॉन्ग कंट्रोल बनाया जाए, वहाँ कंसोलिडेट किया जाए अपने आप को, और उसके बाद नए राउंड का कंकर शुरू करेंगे, कुछ एरिया जीतेंगे। बट देखिए क्या था कि उस समय तक ये इतने पैसे कमाने लगे थे और इनकी जो अधिक से अधिक एरिया जीतने की, अंडर करने की जो लस्ट था, एक लस्ट इसलिए कहिए कि लस्ट मेंशन किया गया है वर्ड, वो इन लोगों को एक अलग तरह के बैटल में फिर से इन्वॉल्व कर देता है। कैसे देखिए होता क्या है कि अब 1766 में साउथ इंडिया में मैसूर और हैदराबाद के निजाम के बीच में बैटल हो रहा था। मैसूर हमने पहले भी आपके साथ डिस्कस किया है, हैदर अली वहाँ रूल कर रहे थे और हैदराबाद के जो निजाम थे वो थोड़े वीक पड़ रहे थे मैसूर पर, इसलिए इन्होंने ब्रिटिशर्स को इन्वॉल्व कर लिया और एक अलायंस बना लिया। अलायंस हो गया ब्रिटिशर्स प्लस हमारे जो हैदराबाद के निजाम थे उनके अगेंस्ट the हमारे मैसूर में। ऐसे में समझिए देखिए कि इन्हें लगा कि मैसूर उस समय तक कमज़ोर है, बट ऐसा नहीं था। हैदर अली के टाइम में मैसूर जो था बहुत स्ट्रांग होल्ड बनाए हुए था, उसके पास जो पावर थी बहुत स्ट्रांग थी। ऐसा ही हुआ, मैसूर बहुत बुरे तरीके से जो इनके अलायंस थे, जो एनिमीज थे, उन्हें बहुत बुरे तरीके से डिफीट करता है और इनके बीच में एक ट्रीटी करने के लिए, पीस ट्रीटी करने के लिए, साइन करने के लिए मजबूर कर देता है। जो हमारा उस समय का जो मद्रास काउंसिल था, यहाँ पर ब्रिटिशर्स अपना स्ट्रांग होल्ड बना चुके थे। इन्हीं की हेल्प से ही हैदराबाद का निजाम बैटल कर रहा था मैसूर के साथ, बट ऐसा नहीं हो पाया और 1769 में मद्रास काउंसिल को एक पीस ट्रीटी साइन करनी पड़ी मैसूर के हैदर अली के साथ। देखिए हुआ क्या, इस समय एक इनके बीच में पीस हुआ कि अब जब जब भी हैदराबाद के निज़ाम हो या मैसूर के हैदर अली हों, इनको अगर कोई तीसरा कोई पर्सन थर्ड पार्टी अटैक करता है तो ब्रिटिशर्स आके इनकी हेल्प करेंगे। किसे? हैदर अली को। हैदर अली को लगा था कि शायद ब्रिटिशर्स इनकी हेल्प करने के लिए जरूर आएंगे, इसलिए इसने ट्रीटी पर साइन भी कर दिया, बट ऐसा हुआ नहीं। जब देखिए मराठाओं ने 1771 में हैदर अली पर अटैक किया, उस समय पूरी की तरह से ब्रिटिशर्स वहाँ से दूर हो गए और कभी भी हेल्प करने के लिए इनके नहीं आए। ऐसे में जो हमारा हैदर अली है वो बहुत ही नाराज़ हुआ ब्रिटिशर्स से और उन्हें उसी समय से डिसलाइक करने लगा। उसे ये समझ में आ चुका था कि जो हमारे ब्रिटिशर्स हैं ये बिल्कुल भी बिलीव करने वाले नहीं हैं, इन पर बिलीव करके आपकी ट्रीटी करके कभी भी कोई बैटल विन नहीं कर सकते। यहाँ से इनके बीच में हम देखेंगे रिवेलरी स्टार्ट हो जाएगी 1771 के बाद। देखिए आगे क्या होता है। ये वो समय है जब इंडिया में हमारा उस समय का best governor general Warren Hastings India आ चुका था और रूल करना स्टार्ट कर रहा था। ये कि बहुत ही यंग और एनर्जेटिक था, ऐसा लगता था कि बहुत एरिया को अपने अंडर में कर सकता था क्योंकि इसके पास रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा थे, पैसे भी वहाँ से ब्रिटिश से बहुत ज़्यादा मिल रहे थे। तो ऐसे में इसने शुरुआत की और लगभग काफ़ी एरिया 70-80 तक आते आते हम देखेंगे अहमदाबाद वाला रीजन तक कुछ एरिया जीत जाता है। पर्टिकुलर यहाँ से इधर बढ़ते बढ़ते कुछ एरिया यहाँ तक, हमने बीच में 1764 का बैटल भी होगा वो भी देखा था हमने, वहाँ से आगे बढ़ चुके थे ये लोग और अहमदाबाद तक पहुँच चुके थे और यहाँ अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बना चुके थे। ऐसे में जो हमारा वॉरेन हेस्टिंग है इसे लगा कि अब पूरी की पूरी इंडिया पर वो कैप्चर कर सकता है। बट याद कीजिए ये वो समय है जब उस समय तक जो हमारे मराठा थे बहुत ही स्ट्रांग हो चुके थे। हमने पहले भी मराठाओं के चैप्टर में आपके साथ डिस्कस किया है, जो वीडियोज थे उसमें। तो मराठा इनके लिए एक बहुत बड़े स्ट्रॉन्ग एनिमी थे। इन्हें समझ में आ गया था वॉरेन हेस्टिंग को कि हमारा जो मराठा हैं उन्हें बिना डिफीट किए हुए हम कभी पूरे इंडिया पर स्ट्रॉन्ग होल्ड नहीं बना सकते। तो यहाँ से बैटल शुरू होगा। और देखिए जो मराठाओं के बीच में इन्वॉल्व करने का एक स्कोप कहाँ से मिला, याद कीजिए जब हम आपके साथ मराठा डिस्कस किया था तो हमने देखा था कि माधव राव और रघुनाथ राव के बीच में बैटल हो रहा था गद्दी के लिए। यही रघुनाथ राव था जो जाकर अंग्रेजों से हेल्प मांग लेता है और उन्हें इंटरवेन करने का एक मौका दे देता है। मराठाओं वाला अगर वीडियो आप पूरी तरह से एक बार देखेंगे फिर से रिकॉल करने के लिए तो ये चीज़ें समझना थोड़ा आसान होगा। तो देखिए यहाँ पर जाकर रघुनाथ राव ने ब्रिटिशर्स को एक मौका दे दिया मराठाओं में इंटरवेन करने का, और ब्रिटिशर्स ने इंटरवेन भी किया। उन्हें लगा कि जैसे बंगाल में उन्हें पूरी की पूरी विक्ट्री मिल चुकी थी, यही मौका फिर से मिल जाएगा मराठाओं के बीच में। बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। जो हमारा माधव राव था उसके हेल्प के लिए पूरी की पूरी मराठा जो थे वो एक तरफ हो गए और यहाँ पर ब्रिटिशर्स को बहुत बुरी तरीके से हार हुई हार हुई और 1782 का treaty of salbai करना पड़ा। Treaty of salbai जो ब्रिटिशर्स के लिए एक बहुत ही बुरी कंडीशन थी। कहा जाता है कि ब्रिटिशर्स पूरी तरह से उनके आगे झुक गए और उनकी सारी बातें मानने के लिए तैयार हो गए। तो हम देखेंगे कैसे Treaty of salbai के टाइम में देखिए क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स एक तरफ पूरा स्ट्रॉन्ग लगाए हुए थे पावर, दूसरी तरफ हमारे जो मराठा थे वो भी हार मानने को तैयार नहीं थे। तो ऐसे में एक ही उपाय था कि इनके बीच में क्या हो, ट्रीटी हो। यही वो बैटल था जिसे हम एंग्लो मराठा वार के नाम से जानते हैं। लेटर ऑन हम आपके साथ हिस्ट्री वाली क्लास में अलग से डिस्कस करेंगे कि जो एंग्लो मराठा वार और डिटेल में जाकर डिस्कस करेंगे। तो याद रखने के लिए याद रखिए कि फर्स्ट टाइम यही एंग्लो मराठा वार हुआ। वॉर तो हो रहा था रघुनाथ राव और माधव राव के बीच में, बट हेल्प कौन कर रहा था रघुनाथ राव का, ब्रिटिशर्स कर रहे थे, तो इसीलिए इसे First Anglo Maratha War का नाम दिया गया है। यहाँ पर देखिए कभी भी दोनों में से कोई भी विन नहीं कर पा रहे थे। ऐसा नहीं थी ब्रिटिशर्स बहुत कमज़ोर हो गए, बट इन्हें इतना ये समझ में आ गया था कि मराठाओं को हराना इतना आसान नहीं है, इसलिए इन्होंने पीस ट्रीटी साइन करने में ही अपनी भलाई समझी। और ट्रीटी ऐसी हुई कि अगले 20 सालों तक कोई किसी के एरिया में इंटरवेन नहीं करेगा और कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी। एक तरफ देखिए ब्रिटिशर्स को क्या फ़ायदा हुआ, कब ये इस बात से आश्वस्त हो गए कि जो ब्रिटिशर्स जो सॉरी जो मराठा हैं वो ब्रिटिश ब्रिटिशर्स के लिए कभी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेंगे, और जो अदर एरिया हैं अब ब्रिटिशर्स अपना एरिया पूरा का पूरा फोकस उस एरिया में कर सकते हैं। यही हुआ, देखिए इनके बीच में ट्रीटी यही हुई कि अब अपना अपना एरिया संभाले। देखिए हुआ क्या कि एक तरफ तो ब्रिटिशर्स अपने आप को इस समय को पूरा ट्वेंटी ईयर्स जो थे पूरा का पूरा कंसोलिडेट करने में, फिर से अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने में लगा चुके थे, और दूसरा जो हमारे मराठा थे, हमने मराठाओं में डिस्कस भी किया आपके साथ, वो आपस में फिर से उनका कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा और सभी एक दूसरे से गद्दी के लिए लड़ाई लड़ते रहे। ऐसे में देखेंगे जो ब्रिट-, ब्रिटिशर्स होंगे ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, जो हमारे मराठा होंगे वो इतने कमज़ोर हो जाएंगे कि धीरे धीरे उनका पूरा डिक्लाइन हो जाएगा। तो यहाँ से आगे देखिए क्या होता है। देखिए Treaty of salbai हमने डिस्कस किया, यहाँ पर Treaty of salbai ने एक मौका दिया था ब्रिटिशर्स को, क्या वो साउथ इंडिया पे जो मैसूर पहले उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था, जो लास्ट टाइम हमने देखा डिफीट नहीं कर पाए थे, उसे डिफीट करने के लिए फिर से एक कोशिश करते हैं। और मराठाओं से इन्होंने एक डील कर ली थी, एक ट्रिटी कर ली थी कि भाई जो मराठा ने जितने भी हैदर अली ने ब्रिटिशर्स का एरिया छीन रखा था, अब मराठा उन्हें फिर से वो एरिया दिलाएंगे। और कोशिश, इसी कोशिश में हम देखेंगे दोनों मिल के लड़ते हैं हैदर अली के खिलाफ। हैदर अली यहाँ पे 1780 में वॉर डिक्लेयर कर देते हैं ब्रिटिशर्स जो थे हैदर अली के अगेंस्ट में। देखिए फिर से क्या होता है कि जो पुराना एक्सपीरियंस था हैदर अली का उस ब्रिटिशर्स को हराने का, फिर से बार से बार बार वो ब्रिटिशर्स को हरा देता है। और 1780 में आते आते लगभग पूरा का पूरा कर्नाटक जो था उस समय समझिए कि हैदराबाद के अंदर में आता था। हैदराबाद पहले हमने कर्नाटक डिस्कस किया था आपके साथ, तो हैदराबाद के अंदर में जो पूरा मद्रास एरिया है वह पूरा, सॉरी कर्नाटक जो इनके अंडर में है वो अब हैदर अली अपने कैप्चर में कर लेता है। यहाँ पर आकर ब्रिटिशर्स को लगता है कि वो सही में हैदर अली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा है, वो उसके लिए लंबी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो वो स्टार्ट करते हैं 1781-82 में एक स्ट्रॉन्ग आर्मी भेजते हैं सर आयर कूट के लीडरशिप में। देखिएगा सर आयर कूट यहीं से आकर पूरा का पूरा जो हमारा Second battle of Anglo Mysore war होगा। यहीं पर हम देखेंगे कैसे हैदर अली की डेथ हो जाएगी, उसके बाद उसका सन टीपू सुल्तान रूल करना स्टार्ट करेगा। टीपू सुल्तान को भी वहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक पीस ट्रीटी साइन करनी पड़ेगी, क्योंकि ब्रिटिशर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके थे। तो यहाँ पर आयरकूट पूरी तरीके, बुरी तरीके से डिफीट करता है हैदर अली को, और 1782 में हैदर अली की डेथ हो जाती है। वॉर बैटल चल ही रहा था बट बैटल ख़त्म नहीं होता। हैदर अली जैसे ही डेथ होती है उसकी, उसका जो सन है टीपू सुल्तान, वो पूरा का पूरा बैटल अपने हाथ में ले लेता है और अंग्रेज़ों के खिलाफ बहुत ही अच्छे से लड़ाई लड़ता रहता है। देखिए कोई डिसीजन नहीं निकल पाता। ऐसे में जो हमारा हैदर अली है ये करता है 1784 में एक फिर से ट्रीटी वगैरह हो जाती है इनके बीच में। अब मैसूर जो है पूरी तरीके से क्या होगा, आधे हैदर अली के अंडर में जो था वो पूरा वीक हो चुका है, टीपू सुल्तान पूरा स्ट्रॉन्ग होल्ड नहीं बना पाया है। ऐसे में पूरा स्ट्रगल चलता रहता है लंबे समय तक। टीपू और जो ब्रिटिशर्स थे वो इस जो बैटल हो रहा था उसे पूरी तरीके से टालने में बिल्कुल ही सफल नहीं हो पा रहे थे। तो समझौता करना ही लास्ट सहारा है। समझौता होता है उनके बीच में, 1784 में हमने डिस्कस कर लिया। देखिए क्या होता है कि 1789 में फिर से ब्रिटिशर्स को लगता है कि टीपू सुल्तान जो उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी। हमने जब आपके साथ टीपू सुल्तान डिस्कस किया था, कहा था कि देखिए फ्रांस वगैरह सॉरी फ्रांस वगैरह से हेल्प लेने की कोशिश कर रहे थे, अरब कंट्री से कांटेक्ट कर रहे थे, साथ ही साथ जो हमने देखा नेवी बनाने की कोशिश कर रहे थे। तो ब्रिटिशर्स को लगा कि ये टीपू सुल्तान इनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, इसलिए इन्होंने कोशिश की कि, कि किसी भी तरीके से टीपू सुल्तान को डिफीट किया जाए। देखिए यहाँ पर हमारा जो हम गवर्नर जनरल होगा वो चेंज हो जाता है, यहाँ पर आ जाएगा हमारा लॉर्ड Cornwallis, जो कि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और एक्सपीरियंस पर्सन था। उसे लगा कि बिना टीपू को हराए साउथ इंडिया पे कब्जा नहीं किया जा सकता, नहीं तो ये टीपू का पूरा का पूरा नॉर्थ इंडिया तक आकर पूरा कब्जा कर लेगा। तो हमने 1784 में देखा कैसे ब्रिटिशर्स और टीपू सुल्तान के बीच में ट्रीटी हो जाती है। देखिए ये वो समय है जब टीपू सुल्तान हो या ब्रिटिशर्स हो, दोनों की ये बात समझ में आ चुकी थी कि दोनों इतने स्ट्रांग नहीं है कि एक दूसरे को हरा सकते हैं। तो समझौता कर लिया इन लोगों ने 1784 में। यहाँ पर देखिए 1784 से लेकर जब टीपू सुल्तान को एग्रीमेंट करना पड़ा, पीस ट्रीटी करना पड़ा, तो उसे बहुत ही इंसल्ट फील हुआ। उसे लगा कि ब्रिटिशर्स के सामने वो पूरी तरह से डिफीट हो चुका है और वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ हम देखेंगे कि हमारा उस समय का जो गवर्नर जनरल है वो लॉर्ड Cornwallis हो चुका था और Cornwallis अपने आप को पहले से ज़्यादा बेटर कोशिश कर रहा था प्रूव करने की, इसलिए साउथ इंडिया में एक सबसे बड़ा इसे जो एनिमी दिखता था वो टीपू सुल्तान दिखता था। एनिमी सबसे बड़ा दिखने का कारण याद कीजिए, हमने जब टीपू सुल्तान आपके साथ डिस्कस किया था तो कहा था कि यही टीपू सुल्तान क्या था, एक नेवी बनाने की कोशिश कर रहा था, साथ ही साथ फॉरेन कंट्री से, फ्रांस वगैरह से, अरब कंट्री वगैरह से हेल्प लेने की कोशिश कर रहा था। तो अब ब्रिटिशर्स को लगा था कि अगर इसे डिफीट ना किया गया, इसे सप्रेस ना किया गया, तो लॉन्ग टर्म में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकता है। इसी कंटेक्स्ट में हम देखेंगे 1789 में लॉर्ड Cornwallis के लीडरशिप में वॉर डिक्लेयर हो जाता है। वॉर बहुत लंबे समय तक चलता है। 1792 में आकर टीपू सुल्तान बहुत बुरी तरीके से डिफीट हो जाता है, हार जाता है। देखिए ये थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर है, हमने सेकंड फर्स्ट और सेकंड में देख लिया था। सेकंड में जो हमारे हैदर अली उनकी डेथ हो जाती है। थर्ड में देखिए एक बहुत ही डिप्लोमेटिकली तरीके से टीपू सुल्तान को पूरा आइसोलेट कर देता है Cornwallis और मजबूर कर देता है। ये वो समय है देखिए कि जितने भी रूलर थे, अदर रूलर, वो उस समय तक अपने एरिया को बचाने के ब्रिटिशर्स को हेल्प करने में बिल्कुल पीछे नहीं रहते थे। उन्हें लगता था कि हम अपने आप को सेव कर लें, बाकी दुनिया बाहर में जाए। बट ऐसा हुआ नहीं। जो हमारे ब्रिटिशर्स हैं वो ज़्यादा समझदार थे, सभी लोगों को डिवाइड एंड रूल पॉलिसी अपनाकर अलग अलग कर देते थे। देखिए जो थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर है ये पूरी तरीके से ये क्लियर कर चुका था कि साउथ इंडिया में अब ब्रिटिशर्स ज़्यादा सुप्रीम पावर हो चुके हैं, क्योंकि जो हमारा मैसूर था हैदर अली वो एक चैलेंज दे रहा था। बट थर्ड बेस्ट बैटल में हमने देख लिया था एंग्लो मैसूर वॉर में कि अब टीपू सुल्तान भी उनके सामने सरेंडर कर चुका था और ट्रीटी कर चुका था। तो ऐसे में हम जो फोर्थ बैटल होगा कैसे यहाँ पर फिर टीपू सुल्तान की डेथ हो जाएगी और जो साउथ इंडिया में पूरा का पूरा ब्रिटिशर्स है उनका रूल स्टार्ट हो जाएगा। तो आगे वाले वीडियो में हम देखेंगे कैसे अगला जो गवर्नर जनरल होगा जो इस चैप्टर में डिस्कस किया गया उसे डिस्कस करेंगे और लेटर ऑन जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.